अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि सेना में भर्ती को लेकर हमारे देश में एक नई योजना लाई गई है जिसका नाम है अग्निपथ योजना। और आप देखिए कि छात्रों के द्वारा, छात्र संगठनों के द्वारा और विपक्ष के द्वारा काफ़ी इसका विरोध भी किया जा रहा है, आंदोलन का रूप भी दिया जा रहा है। वहीं अगर हम लोग सत्ता पक्ष की बात माने या कुछ और विद्वानों की बात माने तो वो इसके फायदे भी गिना रहे हैं कि इससे बहुत सारा पैसा भी बचेगा। तो आप सभी जानते हैं वैसे कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसकी कुछ चिंताएं भी होती हैं, कुछ अच्छी उसकी अच्छी बातें भी होती हैं। तो आज हम लोग इस क्लास में विस्तार से बात करने वाले हैं जो अग्निपथ योजना है। ये भी देखेंगे कि आखिर ये योजना है क्या, और ये भी जानेंगे कि इसका विरोध क्यों किया जा रहा है और इसके जो फायदे बता रहे हैं वो फायदे क्यों बताए जा रहे हैं। और आप सभी जानते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंसों से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और मैं कहता हूं कि वैसे भी अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं ना, तब भी आप लोगों को इस तरह की योजना के बारे में एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए कि हमारे देश में आखिर क्या चल रहा है। और मुझे लगता है कि देश में हर किसी के परिवार में, उनके संबंध में कोई ना कोई आर्मी में जाता रहता है। आप देखते हैं कि सेना में जाता रहता है, तो उसे कम से कम इसके बारे में मालूम होना चाहिए। तो आपने देखा है कि अग्निपथ योजना आई हुई है, किस नाम से? अग्निपथ योजना। और केंद्र सरकार ने तीनों सैन्य सेवाओं, इसमें आप देखेंगे थल सेना भी शामिल है, नौसेना भी शामिल है, वायु सेना भी शामिल है, में नए सैनिक सैनिकों की भर्ती के लिए अग्निपथ योजना का अनावरण किया हुआ है, यानी कि नई योजना को लाया गया है। अब आप कहेंगे कि तीनों सेनाओं की जरूरत क्यों पड़ती है? आप देखिए कि हमारे पड़ोसी अगर पाकिस्तान जैसे हों, अफगानिस्तान जैसे हों, चाइना जैसे हों, नेपाल जैसे हों, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, तो आप सभी जानते हैं कि हमें थल सेना की जरूरत पड़ेगी ही। और अब आप देख रहे हैं कि थल सेना की नहीं, यहाँ से भी आतंकी आ जाते हैं, तो जल सेना की भी हमें जरूरत पड़ेगी। यहाँ से ही नहीं, आप देखते हैं कि छोटे-छोटे ड्रोन के जरिए भी हमला होने लगे हैं। आप देखिए हमारे यहाँ हथियार भेजे न लगे हैं, तो हमें वायु सेना की भी जरूरत पड़ती है अपने देश की सुरक्षा के लिए। और इसीलिए आप देखते हैं कि जवानों की भर्ती भी होती है। और यह योजना देशभक्त और अभिप्रेरित युवाओं को चार वर्ष की अवधि के लिए सशक्त बलों में सेवा का अवसर प्रदान करेगी। और ये चार साल ही आप देखिए कि विवाद का मुख्य कारण बना हुआ है कि सभी के मुंह पर एक ही शब्द, एक सवाल है कि चार साल बाद क्या होगा, कहाँ जाएंगे, कोई गारंटी है कि इन्हें आगे भी नौकरी दी जाएगी।
सेना में शामिल होने वाले इन युवाओं को अग्निवीर कहा जाएगा। क्या? अग्निवीर कहा जाएगा। चार वर्ष की सेवा के बाद किसी बैच के केवल 25% सैनिकों की ही संबंधित सेवाओं में 15 वर्षों की अवधि के लिए पुनर्नियुक्ति की जाएगी। कहने का मतलब है कि आप लोग एक उदाहरण किससे समझिए, 100 बच्चे आप देखिए कि अग्निवीर बनते हैं तो आगे चल के 100 में से 25 बच्चों को ही आगे नियमित रूप से सेवा में रखा जाएगा, 75% को बाहर निकाल दिया जाएगा। ठीक है, और इसकी अगर हम लोग पात्रता की बात करें तो यह योजना केवल अधिकारी रैंक के नीचे के सैन्य कर्मियों के लिए होगी जो सेना में कमीशन अधिकारी के रूप में शामिल नहीं होते हैं। कमीशन अधिकारी भारतीय सशस्त्र बलों के अंदर ही एक विशेष रैंक रखते हैं और वे प्रायः राष्ट्रपति की संप्रभु शक्ति के तहत कमीशन धारण करते हैं। उन्हें आधिकारिक तौर पर देश की रक्षा करने का निर्देश प्राप्त होता है। और चयन हेतु आप देखेंगे ए साढ़े सत्रह साल से तेईस साल की आयु के युवा आवेदन करने के पात्र हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि अगर आपकी उम्र साढ़े सत्रह साल हो चुकी है तो आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं और अधिकतम एज तेईस साल रखी गई है। ठीक है, तेईस साल तक के बच्चे आवेदन कर पाएंगे। अग्निवीरों को अगर हम लोग लाभ की बात करें कि इन्हें लाभ क्या होगा, तो चार वर्ष की सेवा अवधि की पूर्ण होने पर, यानी कि चार साल पूरे होने पर उन्हें एक मुश्त, ये आप देखें ग्यारह लाख रुपए उपार्जित ब्याज सहित सेवा निधि का भुगतान किया जाएगा और उन्हें चार वर्ष की अवधि के लिए अड़तालीस लाख रुपए का जीवन बीमा कवर भी प्राप्त होगा। तो एक तरह से आप लोग याद रखिएगा, ये आप देखिए पैसे की लेकर बात हो रही है कि लास्ट में ग्यारह लाख कुछ मिलेंगे और आप देखिए वही बारह पंद्रह लाख सत्रह लाख के करीब आप देख रहे हैं, कई लोग कह रहे हैं कि ये पहुंचेगा। तो ये आप लोगों को ध्यान नहीं देना, इकहत्तर लाख रुपए सेवा निधि भुगतान किया जाएगा पूरी होने पर। आप देखिए ग्यारह लाख के कुछ किया जाएगा। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। उनके शहीद होने की स्थिति में परिवार को एक करोड़ रुपए शेष कार्यकाल के वेतन सहित का भुगतान किया जाएगा। भगवान ना करे अगर फिर भी कोई अग्निवीर शहीद हो जाता है तो उनकी बात हो रही है। चार वर्ष बाद सेवानिवृत्ति पर सरकार उनके पुनर्वास में मदद करेगी, उन्हें स्किल सर्टिफिकेट और ब्रिज कोर्स का प्रदान भी किया जाएगा। आगे देखिए इस तरह का आप देखिए कि सर्टिफिकेट डिप्लोमा मिल जाएगा, लेकिन आगे इन्हें नौकरी कहाँ मिलेगी, ये सबसे बड़ी समस्या बनी हुई है। ऐसी योजनाओं की आवश्यकता क्यों पड़ी आखिर? आप सभी जानते हैं कि जब जरूरत पड़ी होगी तभी तो एक तरह से आप देखिए इस योजना को लाया गया है। तो योजना औसत आयु कम करना, अग्निपथ योजना के कार्यान्वयन का एक उद्देश्य यह भी है कि सैन्य कर्मियों की औसत आयु में कमी लाई जाए।
और इसकी आवश्यकता वर्ष उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद महसूस की गई थी और इसके कई दशकों बाद कारगिल समीक्षा समिति ने भी इसकी आवश्यकता पर बल दिया था। और वर्तमान में भारतीय सेना में महज 19 परसेंट कर्मी 25 वर्ष से कम आयु के हैं और इस आयु वर्ग के लिए एक छोटी संख्या, जबकि 36 से 40 आयु वर्ग के लिए में भी 19 परसेंट कर्मी शामिल हैं। इस आयु वर्ग के लिए एक बड़ी संख्या। चूंकि चीन और पाकिस्तान दोनों के पास ही पर्वतीय इलाके हैं और कम आयु प्रोफाइल की भारतीय इकाइयां इन भूभागों में बेहतर सैन्य प्रदर्शन करेंगी, बेहतर आप देखिए हमारे देश की सुरक्षा कर पाएंगी। भविष्य के लिए तैयार सैनिक। और आप देखिए कई देशों में तो अनिवार्य सेना में जाने की कुछ साल रहने की एक तरह से बात होती है। युद्ध की प्रवृत्ति बदल रही है, तेजी से बहुआयामी बनती जा रही है। युद्ध के विभिन्न पहलुओं, चाहे वह साइबर युद्ध हो, अंतरिक्ष युद्ध हो या सूचना युद्ध हो, में तेजी से परिवर्तन आ रहा है। भर्ती और प्रणालियों के संदर्भ में नए तकनीकी समावेश हो रहे हैं। इस परिदृश्य में सैन्य बलों के लिए आवश्यक है कि वे नवीन प्रौद्योगिकियों का लाभ उठाएं और भविष्य के लिए तैयार युद्ध बल का निर्माण हो। अब आप देखिए चार साल बाद वो निकलेंगे तो उनके पास एक योग्यता होगी। आप देखिए कभी अगर जरूरत पड़ती है तो उन्हें भी वापस बुलाया जा सकता है। अनुसंधान और विकास पर ध्यान। हर साल रक्षा बजट का आधे से भी अधिक भाग पेंशन के लिए आवंटित किया जाता है, जबकि पाँच परसेंट से कम भाग अनुसंधान और विकास के लिए आवंटित किया जाता है। और यही सबसे बड़ी इसमें प्रॉब्लम बनी हुई है कि पेंशन के लिए इतना पैसा खर्च किया जाता है, तो इसमें कटौती करने के लिए इस योजना की बात की जा रही है कि इस योजना को इसलिए लाया गया है। अग्निपथ योजना इस समय समस्या से भी निपटने की मंशा रखती है, जहां सैन्य कर्मियों की अल्पकालिक अनुबंधों के साथ भर्ती की जाएगी, जो थल सेना, नौसेना, वायुसेना में पेंशन भुगतान के बढ़ते स्तर को भार को कम करने में मदद भी कर सकेगी और इससे रक्षा क्षेत्र के अनुसंधान विकास में अधिक निवेश कर सकने की क्षमता भी प्राप्त होगी। और योजना को लेकर क्या आशंकाएं और क्या चिंताएं हैं, अब आपने देखा होगा कई लोग ये भी कह रहे हैं कि विधायक भी तो चार साल पाँच साल रहता है, वो तो कितने साल रहे, आप देखिए उसे तो जिंदगी भर पेंशन मिलती रहती है। तो वो अपनी अपनी तर्क है, अपनी अपनी जगह तर्क है, तो ये भी बात है। और इसकी दूसरी नौकरी पा सकने में कठिनाई, इसका मतलब क्या है, आप देखेंगे कि अग्निपथ योजना के तहत पहले वर्ष थल सेना, नौसेना, वायुसेना में लगभग पैंतालीस हजार सैनिकों की भर्ती का रास्ता खुला है, लेकिन वे चार वर्ष के अल्पकालिक अनुबंधों पर भर्ती किए जाएंगे और अनुबंध पूरा होने के बाद उनमें से 25 परसेंट को ही सेवा में बनाए रखा जाएगा, जबकि सेवा शेष को बाहर कर दिया जाएगा। और युवाओं की चिंता है कि चार वर्ष की सेवा निवृत्ति के बाद उनके लिए अन्य कोई योज नौकरी पाना कठिन होगा, वे अपने समयवों और समकक्षों से पीछे छूट जाएंगे। तो ये सबसे बड़ी चिंता बनी हुई है। कोई पेंशन का लाभ ना होना, ये भी आप देखिए इस पर भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं।
अग्निपथ योजना के तहत नियुक्त कर्मियों को चार वर्ष का कार्यकाल समाप्त होने पर ग्यारह ग्यारह लाख रुपए की एक मुफ्त राशि प्रदान की जाएगी। हालांकि उन्हें कोई पेंशन लाभ प्राप्त नहीं होगा। और इस परिदृश्य में अधिकांश सैनिकों के लिए अपने और अपने परिवारों के भरण पोषण हेतु दूसरी नौकरी की तलाश करने की व्यवस्था होगी। और प्रशिक्षण की अपर्याप्तता सेना अनुभवी सैनिकों से वंचित होने का नुकसान उठाएगी। थल सेना, नौसेना, वायुसेना में शामिल होने वाले जवानों को तकनीकी प्रशिक्षण दिया जाएगा ताकि वे चल रहे अभियानों में सहयोग कर सकें। लेकिन चार वर्ष बाद इन युवक युवतियों की सेवानिवृत्ति से एक रिक्त या निर्बाध की स्थिति उत्पन्न हो सकेगी। और सेवा मुक्त किए जाने वाले अग्निवीरों के लिए सरकार ने क्या वादे किए हुए हैं? सरकार, आप देख रहे हैं जब विरोध हुआ इतना तो सरकार ने कुछ बातें भी कही हैं कि ऋण में Bank से ऋण आसानी से मिलेगा, यानी कि जो अग्निवीर बाहर आएंगे उन्हें आसानी से ऋण भी उपलब्ध होगा। सरकार सेवा मुक्त किए गए अग्निवीरों को Bank ऋण के साथ जीवन के अगले चरण की शुरुआत करने में मदद भी करेगी, जो उन्हें प्राथमिकता के आधार पर प्रदान किया जाएगा। अन्य सेवाओं में वरीयता, पात्रता मापदंड को पूरा करने वाले अग्निवीरों के लिए केंद्रीय रक्षा मंत्रालय में 10% नौकरी रिक्तियों को आरक्षित करने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी गई है। और यह आरक्षण भारतीय तटरक्षक बल, रक्षा नागरिक पद और सभी 16 सार्वजनिक क्षेत्र के रक्षा उपक्रमों में लागू होगा। यानी कि 10% आप देखिए और आरक्षित की गई हैं कि जो बाहर निकलेंगे वो 10% यहाँ भी नौकरी पा पाएंगे। यह आरक्षण पूर्व सैनिकों के लिए वर्तमान में उपलब्ध आरक्षण के अतिरिक्त होगा। और गृह मंत्रालय ने भी यह भी सुनिश्चित करने के लिए योजना की घोषणा की है कि अग्निवीर चार वर्ष बाद सेवानिवृत्ति के बाद भी राष्ट्रीय सेवा में किसी रूप में बने रहने का अवसर पाएंगे। और इस क्रम में केंद्रीय सशक्त अर्धसैनिक बल C A P C A P F S और असम राइफल्स में भर्ती हेतु अग्निवीरों के लिए 10% आरक्षण के साथ साथ ऊपरी आयु सीमा में छूट की घोषणा भी की गई है। और आप देखते हैं कि जो आपके राज्यों में पुलिस होती है उसमें भी बात की जा रही है। सीमा सुरक्षा बल, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, भारत तिब्बत सीमा सुरक्षा बल और सशक्त सीमा बल और जैसे केंद्रीय सशक्त अर्धसैनिक बलों और राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड विशेष सुरक्षा समूह में अग्निवीरों के लिए ऊपरी आयु सीमा 25 वर्ष की होगी। पतन पोत परिवहन जलमार्ग मंत्रालय ने भारतीय नौसेना में नौसेना में अग्निवीरों के चार साल के कार्यकाल के पूरा होने के बाद मर्चेंट नेवी की विभिन्न भूमिकाओं में उनके सुगम संक्रमण के लिए छह सेवा मार्गों की घोषणा भी की हुई है। और असम ने असम, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश आदि कुछ राज्यों से संबंधित सरकारी नौकरियों में भी अग्निवीरों की नियुक्ति को वरीयता देने की घोषणा की गई है। और शिक्षा की बात करें तो राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय शिक्षा संस्थान ने घोषणा की है कि वह रक्षा प्राधिकारों के परामर्श से एक विशेष कार्यक्रम शुरू करेगी ताकि अग्निवीर अपनी शिक्षा को आगे बढ़ा सके, बारहवीं उत्तीर्ण कर प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकें। और आगे की शिक्षा के लिए अगर व्यवस्था हो जाती है तो वो डिग्री भी कर पाएंगे और नौकरी भी कर पाएंगे, तो उनके लिए इस तरह से भी फायदा होगा।
शिक्षा मंत्रालय ने सेवारत रक्षा कर्मियों के लिए तीन वर्षीय कौशल आधारित स्नातक डिग्री कार्यक्रम शुरू करने का निर्णय भी लिया है, जो सशक्त बलों में कारगिल के कार्यकाल के दौरान प्राप्त प्रशिक्षण को मान्यता प्रदान करेंगे। आगे की राय क्या हो सकती है? लाइसेंसिंग की सुगमता। सरकार को अग्निवीरों के लिए अनिवार्य लाइसेंस नियमों में छूट पर विचार करना चाहिए ताकि सेवा मुक्ति के बाद उनमें से अधिकाधिक किसी व्यवसायिक इकाई की स्थापना में निवेश के लिए आकर्षित हो सकें। यह उद्यमशीलता का अवसर प्रदान करने और अर्थव्यवस्था के विकास में योगदान देने की दोहरी लाभकारी कदम के रूप में भी काम करेंगे। कर छूट। एक विशिष्ट प्रारंभिक अवधि के लिए व्यवसाय के माध्यम से अर्जित वेतन आय लाभ पर कर छूट प्रदान करने का पर विचार किया जा सकता है। यह सेवा मुक्ति के बाद अधिक से अधिक अग्निवीरों को रोजगार अवसर ग्रहण करने या अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए आकर्षित करेगा। और निष्क्रिय धन के व्यय और बेरोजगार बने रहने बने रहने पर लोक रोक लगाने के वाले कारक के रूप में भी काम करेगा। आकर्षक ब्याज दरें। Bank अग्निवीरों की जमा राशि पर आकर्षक ब्याज दर प्रदान करने पर विचार कर सकते हैं। यह भी दोहरे लाभकारी कदम के रूप में कार्य करेगा, क्योंकि आकर्षक ब्याज दर अग्निवीरों के लिए कमाई के रूप में कार्य करेगी और बैंकों को ब्याज से अधिक धन तक पहुंच प्राप्त होगी। संस्थानों में प्रवेश पर छूट। उच्च शिक्षा उच्च शिक्षा की इच्छा रखने वाले अग्निवीरों के लिए प्रवेश मापदंड में छूट, कट ऑफ आदि में छूट एक प्रमुख आकर्षित साबित हो सकता है और उच्च योग्यता प्राप्त और अनुशासित अग्निवीरों के पास उनके लिए उपलब्ध पर्याप्त अवसर का लाभ उठाने की क्षमता होगी। तो ये कहानी है पूरी अग्निवीर जो अग्निपथ योजना आई हुई है, उसके फायदे भी देख लिए, अपने नुकसान भी, चिंताएं भी देख ली हैं और इसमें क्या अच्छा किया जा सकता है वो भी देख लिया है। इसी तरह के आपकी आप देखिए UPSC या स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो मुख्य परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। और मुझे लगता है कि कुछ इस तरह की योजना आ रही तो उसके फायदे भी आपको मालूम होना चाहिए, उसकी चिंताएं भी मालूम होनी चाहिए, समझ रहे हैं आप लोग, और अपनी सोच भी होनी चाहिए। और यहाँ भी आप लोगों को अधिकार है, आप छूट है आपको, आप अपनी राय जरूर दीजिएगा नीचे, ठीक है।